तो अगर आप सभी भी icici bank का इंटरनेट बैंकिंग इस्तेमाल कर रहे हैं तो वहाँ पर आप सभी को ये प्रॉब्लम तो ज़रूर आई होगी। वहाँ पर जो हमारा यूज़र आईडी होता है वो बहुत बड़ा नंबर होता है और जिसे हमें याद करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, जिसकी वजह से हम अपने यूज़र आईडी को याद करके अपने इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि आप अपने icici bank के इंटरनेट आईडी के जो यूज़र आईडी होता है उसको आप किस तरह से चेंज भी कर सकते हैं। जी, icici bank की तरफ से आप सभी को ऑप्शन मिलता है कि आप अपने यूज़र आईडी को चेंज भी कर सकते हैं। बहुत सारे बैंकों में ये ऑप्शन नहीं होता है, लेकिन अगर आप उसमें से एक यूज़र हैं, अगर आप icici bank को यूज़ कर रहे हैं तो icici bank आप सभी को एक बार ऐसा ऑप्शन ज़रूर देता है कि आप सभी अपने यूज़र आईडी को चेंज कर सकें। तो आइए इस वीडियो के अंदर हम देख लेते हैं कि आप अपने icici bank के यूज़र आईडी को किस तरह से चेंज कर सकते हैं। और उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप सभी इस वीडियो पर नए रहेंगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले, ताकि आगे भी आप सभी को इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियोस देखने मिले। तो आइए अब वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं।
दोस्तों, इसके लिए आप सभी को इंटरनेट पर आ जाना है और यहाँ पर आप सभी को ICICI net banking डाल देना है। जैसे दोस्तों आप सभी यहाँ पर डालेंगे, यहाँ पर आप सभी को कुछ इस तरह से होम इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद आप सभी को यहाँ पर लॉगिन now वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप सभी को यहाँ पर बैंक की तरफ से जो यूज़र आईडी दिया गया है उसे लेकर आप सभी को सिंपली पासवर्ड से यहाँ पर एंटर कर लेना है। जैसे दोस्तों आप सभी एंटर करेंगे, यहाँ पर आप सभी मल्टीपल्स ऑप्शंस देखने मिल जाएगा और यहाँ पर आपका नाम भी दिख जाएगा कि आपने कौन से अकाउंट से लॉगिन किया है। यहाँ पर आप सभी को जो ओवरव्यू वाला ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर सिंपली आप सभी को क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप सभी को यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों आप सभी इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप सभी का सारा डिटेल्स आ जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आप अपने एड्रेस वगैरह को भी चेंज कर सकते हो और मल्टीपल्स ऑप्शंस मिल जा रहे हैं। लेकिन हमें यहाँ पर अपना यूज़र आईडी को चेंज करना है। तो यूज़र आईडी को चेंज करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आप जो मल्टीपल्स ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पर आप सभी को नीचे की तरफ यहाँ पर देख सकते हैं यूज़र आईडी अपडेट का भी ऑप्शन दिख रहा है। जैसे ही इसके ऊपर हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं अपडेट यूज़र आईडी का हमें ऑप्शंस आ चुका है। और यहाँ पर जो आप सभी को यूज़र आईडी दिख रहा है, आप सभी का पुराना यूज़र आईडी है। और यहाँ पर आप सभी को देखिए नीचे ऑप्शन दिख रहा है न्यू यूज़र आईडी और कंफर्म यूज़र आईडी। उससे पहले आप सभी को मैं बता दूं, आईसीआईसीआई हमें एक बार ऑप्शंस देता है कि आप एक बार लाइफ टाइम में अपने यूज़र आईडी को चेंज कर सकते हैं। और यूज़र आईडी अगर आप चेंज कर लें तो उसके बाद आप सभी को ये ऑप्शन नहीं मिलता है। तो आप बड़े ही ध्यान से इस ऑप्शन को यूज़ कीजिएगा। और यूज़ करने के पहले आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं न्यू यूज़र आईडी का जो आप सभी को ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आप सभी का जो भी नाम है, पहला अन्ना, यहाँ पर आप सभी का जो भी नाम है, पहला जो वर्ड होता है उसे आप सभी को कैपिटल में लिखना है, उसके बाद स्मॉल लिखना है और वहाँ पर आप सभी को नंबर का भी यूज़ करना है। तो आप अपने हिसाब से कुछ भी रख सकते हो, ऐसा रखिएगा कि आपको लाइफ टाइम याद रहे। उसके बाद सिंपली आप सभी को यहाँ पर अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं user ID has been change successfully, इस तरह से हमें ऑप्शन आ चुका है। और इस तरह से दोस्तों आप सिंपली अपने icici bank के इंटरनेट आईडी को बड़ी ही आसानी से चेंज कर सकते हैं।
ये वीडियो के माध्यम से आप जरूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है। वीडियो पसंद आई रहेगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।